हेलो एवरीवन हम स्टेडी कर रहे हैं फ्लूइड मेकनिक्स जिसमें हमने लास्ट वीडियो में कंप्रिस्टिबिलिट के बारे में स्टेडी किया था आज हम लोग देखने वाले हैं वेपर प्रेशर ठीक है वेपर प्रेशर क्या होता है जो कोई भी लिक्विड हो उसके सर् करदे यह ऐंगान जो इस फुरस्कान कारण जो एक प्रेशर एकजट करता है उस Soul दोगे रिक्विड हो ऑन दॉर्ड हो प्रम दो शाओसर प्रेसर एकज्विड एगजटेडिड वेपर क्यार्ट हूं सर्थे वेज capturing बहुतरों मेहं रखल्ड पर सब्सक्राइब ड 130 पर लिकिल्ड उना on the कि जो नान आज भेपर प्रेसर थिए अब भेपर प्रेसर को हम मेजर कई से करते हैं ठीक है तो इसको मेजर करने के लिए सपोस्पोस्वाइद यह लीक्विड के सर्फेस फेल जो बेपर दौरा प्रेसर लगाया जा उसके द्वारा गच्विड को गर्म करते हैं तो यह सर्फेस पे लिकविड के मॉलिक्यूल से तो हीट होने के बाद यह इसका हीट जैसे से heat का जो temperature इसका बढ़ते जाता है तो जो liquid के molecule से धीरे-धीरे इस surface को छोड़ कर गेस में convert होते हैं, तो यह liquid के molecules धीर-धीरे surface को छोड़ते जाते हैं तो जब हम इसे regularly गर्म करते जाते हैं तो यह इस तरह से छोड़ तोड़के जाते हैं और यह बेपर में कानभर्ट हो जाते हैं लेकिन अगर हम इस लिक्विड पर इस लिक्विड पर यह हमारा लिक्विड है इस लिक्विड पर हम एक सॉलिड एग्जाट करते हैं सॉलीड अगर हमिसमें रखते हैं माले जी सॉलीड रखते हैं तो इस सॉलीड का काम कर रहा है सब से यह सॉलीड है हमारा एक ऑभ चौर ग speculate का काम कर रहा है ध्यानि इससें हमारा जो ब्रम रहना वह क्र थ extrem है तो जब यह solid molecules चोड़ चोड़ के जा रहे हैं तो जब यह solid molecules चोड़ चोड़ के बैपर में convert होते हैं तो यह solid से टकराते हैं और एक ऐसा situation आता है कि जो यह solid से टकराने के बाद vapor molecules पुना यह liquid में convert होता है यानि कि यह जो यहां से condensation process शुरू होता है तो एक ऐसा situation आता है जहां पर rate of जो rate of evaporation होता है वो rate of condensation के equals होता है यानि कि जितने molecules liquid से vapor में convert होते हैं उतना ही vapor से liquid में convert हो जाते हैं तो इस situation में हम vapor pressure को measure कर सकते हैं ठीक है So when rate of evaporation When rate of evaporation Evaporation equals to rate of condensation Rate of condensation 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 That time That time measurement of pressure Is known as vapor pressure That time Measurement of Measurement of pressure Is known as Is known as Vapor pressure Pressure At equilibrium जो Vapor pressure को Measure किया जाता है सिर्फ Equilibrium condition में इसे measure कर सकते हैं ठीक है It can measure It can measure at equilibrium condition It can measure at equilibrium condition ठीक है ठीक है ठीक है इसे only हम लोग equilibrium condition पे measure कर सकते हैं और इसके corresponding जो इस समय pressure इस पे एक्ट करता है और जो इस liquid का temperature होता है उसे ही हम लोग Saturation Pressure and Saturation Temperature क्याते है ठीक है तो Add this condition Add this condition Condition Pressure is corresponding to corresponding Pressure and Temperature Temperature is non-H non-H saturation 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 Pressure and Saturation Temperature समय लोग Saturation Pressure and Saturation Temperature काते हैं ठीक अगर अगर vapor pressure less than pressure acting on the surface of liquid है तो इस case में हम हमें evaporation मिलता है ठीक है if vapor pressure less than in vapor pressure in vapor pressure vapor pressure less than pressure acting if vapor pressure less than pressure acting on the surface of liquid less than es less than pressure there. price on the surface of liquid मिदेग, अगर ये less है, तो इस case में हम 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 अगै क्या मिलता हा? we get evaporation then we get evaporation अगर जो vapor pressure है वो equal है pressure acting on the surface of liquid तो इस case में हमें boiling मिलता है इस वपर प्रेश इकल स्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ्थ् देन वी गेट बोई लिए अगर वेपर प्रेसर जो है वो लेस देन है प्रेसर एक्टिंग उन दा सर्फेस अभ लिक्वीड तो इस केस में उन प्रेशन मिलता है और अगर वेपर प्रेसर इकवल इस टो है प्रेसर एक्टिंग on the surface of liquid तो इस case में हम मिलता है boiling फिक है अब देखते हैं कि इसमें वैपराईजन क्या होता है तो अगर m kg of liquid जो completely convert हो जाता है m kg of gas में तो इस phase transformation को हम लोग क्या करते है वेपराइजेशन if m kg of liquid इसको note कर ले if m kg of liquid इसकोड बाइजेशन if m kg of liquid completely सब्यक्युव पूंफले इंट पेक कि आए mogą आए अए पूंट ही र ट्रांस्फोर्मेशन यह नॉन एज एज वेपराजेशन तो इस केस को हम लोग वेपराजेशन कहाते हैं तो यह था हमारा वेपर प्रेशर जो फ्लुड पर हमारा एक करता है ताज के टॉपिक में इतना है थैंक्स पर वाचिए